बिरहा के भीष्म कहने वाले लोग जानेंगे कि बिरहा का भीष्म हमें मिलता था, पैसा देते देती थी कंपनी।
ज़माने में पैसा कहा गया।
अब के ज़माने में कंपनी पैसा ले रही है, ये कलाकारों की। हम लोग जवानी में भी इस तरह की अश्लील गीत नहीं गाए, जमाना नहीं था, उस बिरहा नहीं हुआ करते थे मंच पर।
राजनीतिक।
अब मंच पर राजनीतिक बिरहा भी शुरू हो गया। धनोपार्जन एन केन प्रकारेण, चाहे जैसे भी हो, हम नंगा नाच नाच करके भी चाहें।
नमस्कार, प्रणाम, मैं हूं संतोष और आप देख रहे हैं Soul Up Hindi। दोस्तों, बिरहा जगत के कलाकारों के इंटरव्यू के सफ़र में एक बार फिर से आप सभी दर्शकों का स्वागत है। और आज हमारे बीच एक ऐसे वरिष्ठ कलाकार मौजूद हैं जो किसी पहचान की मोहताज नहीं है, जिसे बिरहा का भीष्म बिरहा का भीष्मपितामह कहा गया, वो हमारे साथ मौजूद हैं। इनके बारे में हम जानेंगे सारी उपलब्धि जो इन्होंने जब से बिरहा शुरुआत किया और यहाँ तक आए। और सबसे बड़ी बात है कि बिरहा को आगे बढ़ाने का अगर किसी ने काम किया है तो ऐसे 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 जो वरिष्ठ कलाकार हैं इन्हीं लोगों ने बिरहा को इतना आगे तक अगर लेकर आए हैं तो इन्हीं लोगों ने, और इन्हीं लोगों की बदौलत आज बिरहा इस मुकाम पर है कि तमाम सारे लोग आज भी आ, आ रहे हैं। जितनी भी लड़कियां, जितनी भी लोग आ रहे हैं, सब इन्हीं लोगों का, इन्हीं लोगों की देन है। तो सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
<clears throat> बहुत बहुत बधाई आपको, आपके चैनल को, हमारे दर्शक और श्रोता बंधु जितने हैं सबका मैं अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ, वंदन करता हूँ।
जी, अ, हम ये जानना चाहेंगे कि आप कब से शुरुआत किए इस लाइन में, बिरहा लाइन में?
वैसे देखिए, मैं बिरहा उन्नीस सौ सड़सठ से शुरू किया सीखना, उन्नीस सौ अड़सठ से मैं मंचन शुरू किया, हाँ, और उन्नीस सौ अड़सठ से ही हमने मुकाबला बिरहा गाना शुरू किया।
अच्छा, उन्नीस सौ अड़सठ से।
जी हाँ, जी
इसके पहले आपके परिवार में कोई था क्या?
जी, हमारे हम चार भाई हैं। बड़े भाई साहब पहले गाया करते थे, वो आर्मी में चले गए। इसके बाद उनसे छोटे भाई जो मिडिल स्कूल के प्रधानाध्यापक पद से रिटायरमेंट हुए, वो कुछ दिनों तक गाए। वो भी जब सर्विस पकड़ लिए तो हम दो भाई, हमसे बड़े शिवधर भाई, चार भाइयों में मैं सबसे छोटा हूँ, हमसे बड़े शिवधर भाई और हम, हालांकि उन लोगों की इच्छा नहीं थी, लेकिन हम लोग चोरी चोरी जब वो लोग चले जाते थे, अरे बड़े भाई साहब तो आर्मी में थे, मास्टर साहब स्कूल चले जाते थे, तो हम दोनों भाई
अच्छा।
कमरा बंद करके शिवधर भैया ढोलक लेकर बजाते रहे और हम करताल लेकर के बजाते रहे, गाते रहे। ईश्वरी कृपा और भाई लोगों की ही देन माना जाए, इसलिए कि उन्हीं के पथ पर हमने किया, उन्हीं को सुन करके हमने अनुसरण किया। उन्हें ढोलक बजाने आ गया, हमको गाने आ गया।
तो जैसे आपको फिर आगे चल के क्या तब से आपको बिरहा का भीष्म कहा गया, ऐसा क्यों?
अब ये तो बिरहा के भीष्म कहने वाले लोग जानेंगे कि बिरहा का भीष्म हमें क्यों कहा गया। ये है कि भीष्म अडिग थे अपने पथ से और मैं भी बिरहा में अडिग हूँ।
अच्छा।
बिरहा में बहुत कुछ बदलाव हुआ, सारे लोग अपने में परिवर्तन लाए, मैं भी परिवर्तन लाया हूँ, लेकिन बिरहा के मूल रूप को हमने कभी छोड़ने का काम नहीं किया। शायद हो सकता है इसलिए लोग कहते हों।
तो काफ़ी सारी उपलब्धि आपने बिरहा से ही किया है कि और भी जैसे कोई काम?
नहीं नहीं, देखिए, कुछ हमारी पैतृक संपत्ति भी रही है, कुछ हम चार भाई भी सर्विस करने वाले सब लोग थे, हम गाने वाले थे, चार भाइयों ने मिलकर किया। और वर्तमान में अब तो चारों भाई हम लोग पारिवारिक रूप से विघटित हैं। तो वर्तमान में जो कुछ किया हूँ मैं किया हूँ। अब ये जो कुछ देख रहे हैं ये सब अलग होने के बाद ही हुआ है।
अच्छा, मतलब आपने स्टूडियो भी बनाया है, इसमें तमाम लोग आते हैं गाने के।
जी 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 हाँ,
तो आप आपके अगर शिष्यों के बारे में बात कही जाए तो कौन-कौन लोग हैं?
ऐसे तो बहुत से लोग हैं। प्रमुख रूप से मान लीजिए इस समय जो मार्केट में चल रहे हैं, ओम प्रकाश यादव हैं अपने शिष्य। हम्म? एक मोहम्मद मदीना जी थे, अच्छे कलाकार थे, बेचारे एक्सपायर कर गए, मालिक उनकी आत्मा को शांति दें। राम कृपाल जी हैं, अवधेश यादव हैं, बहुत से लोग हैं, किनका किनका नाम गिनाएं। हाँ, कमलेश यादव हैं। और वर्तमान में हमारा बड़ा लड़का अखिलेश यादव, वो भी बिरहा गा रहा, अच्छा गा रहा है।
अच्छा।
जी, बहुत से लोग हैं।
तो बहुत से जैसे तब से लेके अब तक में बहुत सारा परिवर्तन हुआ है, परिवर्तन का कारण क्या है इस बिरहा जगत में?
जी देखिए, परिवर्तन का कारण मेरे विचार से पहले के बिरहा में आर्थिक रूप से देखा जाए तो बहुत बड़ी कमाई नहीं थी, बहुत बड़ा उपार्जन नहीं था। अब का बिरहा जो है धन उपार्जन हो गया है, सबको पैसा चाहिए।
सीरीज चलाने वाले लोगों को भी पैसा चाहिए या चैनल चलाने वाले लोगों को भी पैसा चाहिए, तो कलाकारों को भी पैसा चाहिए। मानसिकता यहाँ से बिगड़ी है टी सीरीज से। हालांकि बहुत बड़ी कंपनी है, कहना नहीं चाहिए, लेकिन सच्चाई यही है कि टी सीरीज में कलाकार गए और टी सीरीज को पैसा चाहिए था, कलाकारों को भी पैसा चाहिए था। टी सीरीज वाले ओपन भोजपुरी गीत ओपन गवाना शुरू किए अश्लीलता के साथ, कलाकार गाते गए पैसे के लिए।
अच्छा।
उसी में जो लोग वंचित रहे या जो लोग अपने को अलग रखते रहे वो लोग अलग रखते रहे, जो जिनको पैसा चाहिए था वो अश्लील गीत गाते रहे, कमाते रहे।
अच्छा, मतलब कि जो टी सीरीज जैसी बड़ी-बड़ी कंपनियां थीं तो उसमें गाने के लिए वो लोग पैसा लेने लगे।
जी।
पहले
नहीं, हम लोगों के ज़माने में पैसा मिलता था, पैसा देते देती थी कंपनी। अब के ज़माने में कंपनी पैसा ले रही है, ये कलाकारों की कमी के कारण। कलाकार पैसा दे दे करके अब रिकॉर्डिंग करा रहे हैं। हम्म, जी।
तो ऐसा क्यों हो रहा है? मतलब जल्दी उनको अ, जैसे उपलब्धि चाहिए कि
बस ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो गई, मीडिया के माध्यम से सर्वत्र छाना चाहते चाहते हैं। हम लोगों का ज़माना था, मीडिया का ज़माना नहीं था। अपने पुरुषार्थ के बल पर हम लोगों ने करीब करीब उत्तरी भारत के हर एक प्रांत में जा जा कर के गाए, लोग बुलाते रहे, हम लोग जा कर के गाते रहे। अब मीडिया है, मीडिया के माध्यम से घर बैठे लोग ख्याति प्राप्त करना चाहते हैं, यही एक कारण है और क्या है।
लेकिन ऐसा लगता नहीं है कि जैसे जो मंच पे लोग जो जानते थे जिसको, उसको ज़्यादा लोग आज ड- डिजिटल मीडिया पे ढूंढ रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि नहीं?
जी। ढूंढ रहे हैं, ढूंढ रहे हैं भाई। जो लोग पहले के सुने हैं, हर कलाकार को सुनना चाहते हैं, तो इस डिजिटल मीडिया में भी हम लोगों का प्रयास रहता है। हम लोग डिजिटल मीडिया में भी स्टूडियो में गाते हैं, रिकॉर्डिंग कराते हैं, गीत श्रोता के बीच में भेजते रहते हैं। लेकिन श्रोता में भी कई रूप है, कई वर्ग है। अब आजकल के जवान श्रोता जो हैं वो अश्लील पसंद करेंगे, शायद हम लोगों के गीत पसंद न करें। लेकिन यह भी सोचना है कि आज का जवान कल बूढ़ा होगा, आज का जवान कल बूढ़ा होगा और उसकी भी मानसिकता यही होगी जो आज हमारी सोच है। हम लोग जवानी में भी इस तरह की अश्लील गीत नहीं गाए, जमाना नहीं था उस समय का, यही जमाना था। और हम लोग जिसको पकड़े उसी को अपना रास्ता बना करके चले हैं।
तो मतलब ऐसा अ, अ, प्रतीत होता है कि बिरहा में कुछ फ़र्क हुआ है क्या?
जी जी, जरूर फर्क हुआ है, हर तरह से फर्क आया है। बिरहा का कार्यक्रम भी कम हुआ और फर्क इतना हुआ कि पहले जब हम लोग गाया करते थे तो एक तरफ पुरुष समाज बैठकर सुनता था, एक तरफ महिला समाज बैठकर सुनता था। अश्लीलता नाम की कोई चीज़ नहीं थी, शर्मिंदगी महसूस किसी को नहीं होती थी। अब इतना फर्क हो गया है कि घर में बजा करके अगर हम सुनना चाहें तो पूरे परिवार के साथ सुन नहीं सकते हैं। इसका मेन कारण है बिरहा में अश्लील भोजपुरी गीतों का समावेश कर देना। हम आज के कलाकार भोजपुरी गीतें जो अश्लील गीतें निकल रही हैं उसी को बिरहा समझ रहे हैं, बिरहा के कलाकार उसी को बिरहा समझ रहे हैं। आप देखे होंगे, सुनते होंगे, मंच पर भी देखे होंगे कि बिरहा अगर 25-30 मिनट का है तो भोजपुरी कलाकार 25-30 मिनट से अधिक समय केवल अश्लील गीत गाने में लगा देते हैं साज पर। बहुत फर्क हुआ है।
लेकिन जो पहले जो पहले के जो श्रोता थे, बड़े-बड़े पढ़े लिखे लोग, आज भी वो बिरहा ढूंढते हैं, क्योंकि पहले के ही बिरहा आज डिजिटल डिजिटल प्लेटफॉर्म पे है, तो वो लोग ढूंढ के सुनते हैं वही गीतें और और जो अ, मंच के माध्यम से होता है वहाँ पे जाना पसंद नहीं कर रहे हैं इसमें।
जी। जी जी। जी हाँ, इसका कारण मैं बता ही दिया आपको कि बिरहा में मंच पर जो अश्लीलता परोसी जाने लगी, इसके कारण लोग कट गए। दूसरा कारण कुछ राजनीतिक कारण भी हो गया। आज बिरहा के पंचानवे परसेंट मानकर चलिए बिरहा के कलाकार किसी एक राजनीतिक दल से जुड़ गए। पहले ह- राजनीतिक दल की कोई बात नहीं होती थी, हम्म राजनीतिक बिरहा नहीं हुआ करते थे मंच पर। अब मंच पर राजनीतिक बिरहा भी शुरू हो गया। हम भी किसी राजनीतिक दल से जुड़े हैं, लेकिन राजनीतिक मंच पर ही राजनीति की गीत गाते हैं। बिरहा के मंच पर न हम राजनीति की बात करना चाहते हैं, न राजनीति की गिना गा, राजनीति का गाना हम गाना चाहते हैं। तो अपनी अपनी मानसिकता है, अपना अपना सोच है। इसके पीछे क्या है, जो लोग राजनीतिक गीत मंच पर गाना चाहते हैं या गा रहे हैं, वो सीधे सीधे पैसे के लिए ऐसा कर रहे हैं। और यही कारण है कि हम लोगों के ज़माने में जहां हर जाति, हर वर्ग, हर धर्म के लोग इकट्ठा होते थे सुनने के लिए, बिरहा सुना करते थे, लोग कटते गए, कटते गए, कटते गए। अब बिरहा एक सीमित दायरे में आकर के रह गई। श्रोताओं के निगाह में बिरहा एक सीमित दायरे में आकर के रह गई।
अच्छा, बिरहा की अगर हम उत्पत्ति की बात करें, आप बिरहा के भीष्म माने गए और आप तब से उत, उतने ज़माने से आप गा रहे हैं और आपने सुना है आपके जो गुरु, अच्छा गुरु आपके अगर बात की जाए तो?
हमारे गुरु तो हमारे घर के ही रहे हैं, मैं बताया तो हमारे बड़े भाई साहब डॉक्टर शिवदयाल यादव आर्मी से रिटायरमेंट हैं, उनसे छोटे भाई मास्टर श्री शिवबचन यादव जी अध्यापक पद से रिटायर हुए, प्रधानाध्यापक पद से।
हाँ हाँ।
यही लोग हमारे गुरु रहे। बाद में हम श्री नारायण जी के भी संपर्क में आए, बालाजी के भी संपर्क में आए, इन लोगों से भी हमने कुछ ज्ञान लिया, लेकिन हमारे मूल गुरु हमारे बड़े भाई लोग ही रहे।
अच्छा, बिरहा की उत्पत्ति की हम बात करें, बहुत पुरानी बातें हैं ये सब।
जी।
जो उत्पत्ति अगर बिरहा की करें तो लोग अलग-अलग धारणा बताते हैं कि बिरहा ऐसे शुरू हुई, बिरहा वैसे शुरू हुई, तो आपकी क्या इसमें धारणा है?
जी। देखिए, बिरहा, ये जो बिरहा है, बिरहा किसी न किसी रूप में आदिकाल से रही है। आज ही ये बिरहा नहीं है, आदिकाल से रही है। हम तो कहते हैं कि चरवाहा युग से बिरहा की उत्पत्ति हुई है, रूप बदलता गया। भगवान श्री कृष्ण से पहले भी चरवाहा युग था, चरवाहे लोग गाया करते थे। भगवान श्री कृष्ण ने भी गाया, बांसुरी की तान पर उन्होंने बिरहा गाया, बिरह पैदा हुई, बिरहा से बिरह पैदा हुई। लेकिन मूल रूप जो आज का है, इसको लोग कहते हैं कि इसकी उत्पत्ति बिहारी गुरु के जड़ से हुई है।
सबसे पहले बिहारी गुरु ने गाया था बिरहा।
बिरहा को लोग बताते हैं, हम तो देखे नहीं थे, लेकिन लोग बताते हैं कि सबसे पहले बिहारी गुरु, हालांकि बिहारी गुरु से पहले भी कजरी लोग गाते थे, कजरी से ही बिरहा की उत्पत्ति हुई है, सच्चाई यही है।
अच्छा।
हाँ, इसको कोई स्वीकार करे या न करे, जो सच्चाई है वो मैं कह रहा हूँ कि पहले कजरी, कजरी के बाद से बिरहा। कजरी ये नहीं मौसमी कजरी नहीं जो केवल सावन महीने में गाई जाती है, कजरी बारहों महीने गाया, लोग गाते थे, ठीक ना। तो उसी कजरी का रूप थोड़ा सा बदल दिया गया। कजरी में भी चौकड़ा चलता था, बिरहा में भी चौकड़ा चलने लगा।
अच्छा, उसके बाद से धीरे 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 जो बिरहा में अलग अलग रूप बदलता गया और आज इस मोड़ पे खड़ा है बिरहा कि उसमें ऐसे ऐसे गाने लोग गा रहे हैं कि लोग जो बिरहा सुनते थे, क्योंकि बिरहा तो सुनने वाली चीज़ है, समझने वाली चीज़ है, उसको सुनने के लिए आते हैं लोग, सुनते हैं, उससे कुछ सीखने का प्रयास किया जाता था, लेकिन ऐसा कुछ अब देखने को नहीं मिलता है।
जी जी। जी हाँ। जी। जी जी। जी।
अ, कारण यही है कि अश्लीलता और जो तर्ज, सबसे ज़्यादा बिरहा से ज़्यादा तो तर्जें घुसा दी गई उसमें, है?
जी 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 जी।
है ना ऐसा?
हाँ।
क्योंकि बिरहा एक देखा जाए तो एक समाज को बदलने का एक अ, ताकत बिरहा के अंदर है।
हाँ, पहले की बिरहा में कोई भी ऐसी बिरहा नहीं हुआ करती थी जिस बिरहा में सामाजिक संदेश न हो।
ना हो, सही।
समाज सुधार के लिए समाज में फैली विकृतियों पर प्रकाश डाला जाता था, उसके माध्यम से संदेश दिया जाता था कि ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन अब के बिरहा में वो सब गौड़ और मुख्य धनोपार्जन एन केन प्रकारेण, चाहे जैसे भी हो, हम नंगा नाच नाच करके भी चाहें तो धन कमाएं, धन मिलना चाहिए, बस यही स्थिति रह गई है।
हम्म, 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 बस। हम्म।